Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इंडिया में जो medical कोर्सेज हैं जैसे MBBS है, BDS है, बीएससी नर्सिंग है, ayush है, वेटनरी है, इन कोर्सेज में admission के लिए नीट का Exam देना होता है और नीट की Exam के बाद Result आता है और Result आने के बाद में counseling स्टार्ट हो जाती है। नीट की Exam हो चुकी है और Result फोर्टीन जून ट्वेंटी फोर को एक्सपेक्टेड डेट है। हालाँकि एनटीए ने ये डेट ऑफिशियली अनाउंस कर रखी है और जैसे ही एनटीए का नीट का Result आ जाएगा उसके बाद counseling स्टार्ट हो जाएगी। Counseling के बारे में नॉलेज होना बहुत ही जरूरी है क्योंकि स्टडी के बाद में आपके Marks आने के बाद में admission के लिए कौन सी कॉलेज में admission लेना है, कौन सी कॉलेज कितने Marks पर मिल जाएगी, ये नॉलेज होना बहुत जरूरी है क्योंकि कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके Marks होते हुए भी कॉलेज अच्छी नहीं मिल पाती है और आपको एक MBBS के दौरान अच्छी कॉलेज मिल गई तो इसमें आपको एक इंटर्नशिप के दौरान अच्छा सीखने के लिए मिलेगा और पीजी में भी वो काम आएगा, पीजी की Exam के लिए भी वो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो आपको चाहिए कि MBBS के दौरान भी आपको एक अच्छी कॉलेज मिल सके, अच्छी कॉलेज से आप medical course कर सकें, चाहे वो MBBS का Exam हो, BDS का हो या फिर किसी का भी हो, ये आपके लिए यूजी में अच्छा कॉलेज होना बहुत ही जरूरी है। अब बात करते हैं, ये जो counseling है ये तीन प्रकार की counseling होती है। 15% all india quota के लिए MCC counseling करवाती है, 85% state quota plus 100% private seat के लिए स्टेट counseling करवाता है, हर एक स्टेट अपने अपने स्टेट की। इसके बाद में जो सेंट्रल पूल कोटा के हैं, पैरामिलिट्री पर्सन हैं, डिफेंस के हैं, होम अफेयर्स के हैं, मतलब जो भी कैंडिडेट से सेंट्रल पूल कोटा के अंडर आते हैं उनकी counseling कंसर्न्ड डिपार्टमेंट करवाता है। तो ये इंडिया में तीन प्रकार की counseling है, इसके बारे में आपको समझना जरूरी है ताकि आपको अच्छा कॉलेज मिल सके। इन सभी के लिए जैसे कि MBBS admission है, BDS है, ayush है, वेटनरी है, बीएससी नर्सिंग है, इनके लिए ये तीन प्रकार की जो counseling अथॉरिटी है, MCC है वो 15% all india quota के लिए counseling करवाता है, open seat, AIIMS, JIPMER, DU internal, IP internal, इन सब के लिए counseling इसके द्वारा ही होती है। और सेंट्रल पूल कोटा की counseling अलग से कंसर्न्ड डिपार्टमेंट द्वारा की जाती है। state quota की counseling हर एक स्टेट से की जाती है और सेंट्रल पूल कोटा की मैंने आपको बता दिया कंसर्न डिपार्टमेंट से की जाती है। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए कि स्टूडेंट को अच्छा नॉलेज हो counseling का, उसको अच्छी seat मिले, अच्छी कॉलेज मिले, ताकि साढ़े चार साल में और एक साल इंटर्नशिप में वो इतना सीख जाए कि पीजी में उसको काफ़ी हेल्प मिल जाए। क्योंकि आजकल अगर पीजी में आपको अच्छी ब्रांच नहीं मिलती है तो फिर थोड़ा सा दिक्कत होता है उसमें आपको, क्योंकि आजकल स्टेट्स में भी जो medical ऑफिसर हैं उनकी वैकेंसियां कम हो गई हैं, स्टूडेंट को पीजी करना नेसेसरी हो गया है। तो आपका यूजी का अच्छा नॉलेज होगा, MBBS या बाकी कोर्सेज के दौरान आप अच्छा नॉलेज गेन करेंगे तो ये पीजी में आपको काफ़ी काम आएगा। तो इन सब बातों को ध्यान रखते हुए इन तीनों को के बारे में मैंने बुक लिख दी है। ये जो तीनों कोटा हैं इनके बारे में बुक लिखी है ताकि हर एक स्टूडेंट को इसके बारे में नॉलेज हो सके। MCC जो all india quota 15% की counseling करवाता है, AIIMS, JIPMER, Deemed University, ESIC, इन सब की counseling करवाता है MCC, उसकी सेपरेट बुक लिखी हुई है, वो आप हमारी बुक Download कर सकते हैं और इसके बारे में नॉलेज ले सकते हैं। state quota की जो 85% state quota होता है, अलग-अलग स्टेट की बुक आ, मतलब state quota की बुक अवेलेबल है जिसमें हर एक स्टेट की जानकारी दी गई है उसमें। इसी प्रकार से अगर जिनका MBBS BDS में admission नहीं हो पाता है, वो AYUSH में वेटनरी में admission लेना चाहते हैं तो उसके बारे में भी इस बुक में जानकारी अवेलेबल है AYUSH और वेटनरी की बुक में। तो ये तीन प्रकार की बुक है जो स्टूडेंट के लिए काफी हेल्पफुल हैं। अब इसमें जैसे all india quota की बुक की हम बात करें तो इसमें all india quota में ओपन कोटा, बीएससी नर्सिंग की seats, AIIMS, JIPMER, AFMC, DU, IP internal, central university, ESIC, deemed, central pool quota, इनके बारे में बहुत कुछ समझा रखा है। इसमें प्रीवियस ईयर की Cutoff दे रखी है, 2024 में आपको चॉइस लिस्ट कैसे फिल करनी है प्रायोरिटी वाइज वो दी गई है। इसमें कॉलेज, हर एक कॉलेज की cut off round wise category wise दी गई है, पिछले 4 साल की Cutoff दी गई है। Counseling प्रोसेस को एक फ्लो चार्ट से अच्छी तरह से समझाया गया है और बहुत सी सारी इंफॉर्मेशन है इसमें, fees की, बॉन्ड की, seat की, काफी सारी इंफॉर्मेशन इस बुक में आपको मिलेगी। 400 पेजेस की बुक है तो आप जानते हैं 400 पेजेस में मैंने क्या लिखा होगा आपके लिए, तो जो आपके लिए इंफॉर्मेशन चाहिए वो इसमें मिल जाएगी। चॉइस लिस्ट इस प्रकार से दे रखी है मैंने, कॉलेज का प्रेफरेंस दे रखा है, कौन से ईयर में वो स्टेब्लिश हुई है, कौन से स्टेट में है, उसकी ट्यूशन fees क्या है, ये सारी जानकारी लेते हुए आपको चॉइस फिल करनी है, क्योंकि काफी सारे कॉलेजेज ऐसे हैं जिनकी fees 3 लाख से ऊपर है। दूर के स्टेट में कॉलेज लेने की बजाय आप पहले अपने नजदीक के स्टेट में लें। स्टेब्लिश ईयर इसलिए दे रखा है कि पुरानी कॉलेज होने से उसमें काफी सारा इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह, फैसिलिटी वगैरह अच्छी होती है। इसमें इस प्रकार से Seat Matrix दे रखा है और Cutoff के बारे में राउंड वाइज इंस्टीट्यूट का first round, second round, उसके साथ ट्यूशन fees स्टेट और स्टेब्लिश ईयर भी दिखा रखा है, ताकि आप ये देख सकें कि इस स्टेट में ये कॉलेज है तो कौन सी साल में स्टेब्लिश हुआ है, उसकी ट्यूशन fees कितनी है, first round में उसकी ओपन कैटेगरी की कितनी Cutoff थी, second राउंड में उसी कॉलेज की क्या Cutoff रही, थर्ड राउंड में क्या Cutoff रही, स्टेट में क्या Cutoff रही, तो इस प्रकार से ये सारा समझाया गया है इसमें। इसी प्रकार से AIIMS का पूरा अलग से सेपरेट दिया गया है, डीम्ड का अलग से सेपरेट दिया गया है, fees दी गई है, कितने साल की fees ली जाती है डीम्ड में, उसकी Cutoff क्या है, उसके बारे में सब कुछ समझाया गया है। ऐसे ही सेंट्रल पूल कोटा के बारे में कौन कौन से डिपार्टमेंट हैं, कौन से डिपार्टमेंट में कितनी सीटें हैं और उसकी Cutoff क्या रही है, इनकी भी 3-4 साल की Cutoff मैंने दे रखी है प्रीवियस ईयर की सेंट्रल पूल कोटा की। उसमें BSF, CRPF, ITBP, army, navy, air force, सभी का सेंट्रल पूल कोटा के बारे में समझा रखा है। स्टेट के भी सेंट्रल पूल कोटा की कुछ सीटें होती हैं, वो भी मैंने सारा सब कुछ इसमें समझा रखा है। Counseling प्रोसेस को इस बुक में बहुत अच्छी तरीके से समझाया गया है। 15 परसेंट all india quota के लिए, ओपन seat के लिए, first round में आपको क्या करना है, second राउंड में कैसे seat ले सकते हैं, कंडीशन क्या है, एक सिंपल लैंग्वेज में पूरी की पूरी जो counseling प्रोसेस है वो मैंने इसमें समझा रखा है। ऐसे ही state quota की बुक में है। state quota की बुक में सभी स्टेट्स के बारे में ये तो जानकारी है ही, कैटेगरी की, चॉइस लिस्ट की, fees की और private कॉलेजेस की स्पेशली पूरी जानकारी है इसमें, कितनी fees थी, कितने private कॉलेज की Cutoff रही है पिछले 04 सालों की, कितने हॉस्टल fees है, क्या रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट, क्या रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है, ये सारा का सारा सब कुछ state quota की बुक में भी समझा रखा है। इसमें प्रीवियस ईयर की Cutoff भी दे रखी है, हर एक स्टेट वाइज सब कुछ समझा रखा है इसमें, सीट्स का, fees का, Cutoff का। और इसके बाद में हर एक स्टेट का counseling प्रोसेस अलग होता है, वो भी हर एक स्टेट का counseling प्रोसेस समझा रखा है कि first round में इस स्टेट में आपको ये कंडीशन रहेगी। इसके बाद में चॉइस लिस्ट भी दी गई है स्टेट वाइज और डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए वो भी स्टेट की बुक में अवेलेबल है। इसी प्रकार से ayush और वेटनरी की बुक में भी ये सेम फैसिलिटी है जो ऑल इंडिया की बुक में थी और ऑल स्टेट की बुक में थी, वो सेम सारी की सारी इसमें ayush और वेटनरी दोनों एक ही बुक में है और उसमें ये सारी फैसिलिटी है, Cutoff भी दी गई है इसमें। अब इनको आप Download कैसे कर सकते हैं, तो इसको Download करने के लिए जो आप वीडियो देख रहे हैं उसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आपको मोर का ऑप्शन मिलेगा, मोबाइल में शो मोर का ऑप्शन मिलता है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स जैसे ही ओपन करेंगे, यहाँ मोर पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से इसमें मैंने डिस्क्रिप्शन लिख रखा है और इसमें बुक का लिंक दिया गया है। जिस लिंक पे जो आपको बुक चाहिए, जैसे किसी कैंडिडेट को ऑल इंडिया की बुक चाहिए, किसी को स्टेट की चाहिए, किसी को ayush वेटनरी की चाहिए, तो उस लिंक पर क्लिक करेंगे। यहाँ जो नीले कलर में लिंक दे रखा है उस पर क्लिक करेंगे तो ये बुक Download के पेज पर आप पहुंच जाएंगे। या फिर इसको आप हमारी इस वेबसाइट से भी Download कर सकते हैं, chopra education dot in. इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से वेबसाइट ओपन हो जाएगी। जो बुक चाहिए वो यहाँ शो होगी, उस बुक पर यहाँ क्लिक कर देंगे। जैसे स्टेट की चाहिए तो स्टेट की बुक पर क्लिक कर देंगे, ayush की चाहिए तो ayush की बुक पर क्लिक कर देंगे, तो ये आप Download पेज पर पहुंच जाएंगे। वहां मैंने कुछ इसकी fees रखी है, वो fees पे करने के बाद में आपके मोबाइल या लैपटॉप में ये बुक Download हो जाएगी, तो आप उसको रीड कर सकते हैं आराम से। इसमें बहुत कुछ इंफॉर्मेशन मैंने दे रखी है। मेरा मकसद ये है कि आपको counseling के बारे में जानकारी होनी चाहिए, चाहे आप किसी काउंसलर से भी counseling करवाते हैं तो भी आपको थोड़ी जानकारी तो होनी चाहिए उसके बारे में। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए ये तीन बुक पब्लिश की हैं और तीनों में बहुत कुछ मटेरियल मैंने दिया है। तो हम अभी इस साल पीजी की counseling भी करवा रहे हैं और पीजी की बुक भी पब्लिश होगी 23 जून 24 को जब पीजी का Exam हो जाएगा। उसके बाद में इस प्रकार से जिस प्रकार से यूजी की बुक में हमने फैसिलिटी दी है, उसी प्रकार से ये पूरा का पूरा मैटर पीजी की बुक में भी मिलेगा। उसमें बहुत ज्यादा मेहनत लगती है, उसमें काफी सारी ब्रांचें हैं, ब्रांच वाइज मैंने कट ऑफ दे रखी है, स्टाइफंड कितना मिलता है स्टूडेंट को, इसके बाद में कौन से कॉलेज में कौन सी ब्रांच में कितनी सीटें हैं, कौन सी ब्रांच अच्छी है, आपको ब्रांच वाइज प्रेफरेंस कैसे देना है, कौन से क्लिनिकल ब्रांच है, कौन सी नॉन क्लिनिकल ब्रांच है, ये सारा सब कुछ मैंने इस बुक में समझा रखा है। जो स्टूडेंट MBBS करके नीट पीजी का Exam दे रहे हैं और जिनको counseling के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं है पीजी का, क्योंकि नॉलेज होता भी कहाँ है, MBBS के दौरान स्टडी भी इतनी करनी पड़ती है कि स्टूडेंट परेशान हो जाता है, उसके लिए इधर उधर counseling के बारे में जानकारी उसको कुछ होती नहीं है, जो मन चाहा ब्रांच ले लिया और उस ब्रांच फील्ड में इतना ज्यादा स्कोप ही नहीं है, तो फिर लेने के बाद में पता लगता है कि मैं तो गलत ब्रांच ले गया, इसमें इतना ज्यादा स्कोप नहीं है, मेरे को खास नॉलेज होता तो ये ब्रांच में ले लेता। आपके Marks होते हुए भी, नीट पीजी में Marks होते हुए भी अगर ब्रांच अच्छी नहीं मिलती है तो उसका कोई फायदा नहीं होता है। इसलिए जो स्टूडेंट इस बार नीट पीजी का Exam देंगे, फ्रेशर हैं या ड्रॉपर हैं, जो भी हैं, उनके लिए ये पीजी की बुक भी काफी हेल्पफुल रहेगी, जो पब्लिश होगी 23 जून 24 को। तो ये जानकारी थी नीट की ई बुक के बारे में, जो यूजी और पीजी के लिए दोनों के लिए अवेलेबल है। यूजी के लिए तो फिलहाल है, पीजी के लिए 23 के बाद में हो जाएगी। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें, क्योंकि counseling रिलेटेड अपडेट्स हम लाते रहते हैं और क्या पता कौन सी इंफॉर्मेशन आपके लिए काम कर जाए, क्योंकि काफी ऐसे प्रीवियस ईयर में स्टूडेंट्स मेरे साथ रहे, पेरेंट्स उनके रहे हैं जिनका ऐसा रहा है कि एक मेरी छोटी सी इंफॉर्मेशन उनको लाइफ बना गई। तो ऐसा हुआ है प्रीवियस ईयर में। आपका अभी Exam हो चुका है, Exam से पहले मैंने आपका बिल्कुल टाइम नहीं लिया था, पाँच या सात दिन से एक वीडियो बनाता था मैं ताकि स्टूडेंट का टाइम खराब ना हो, लेकिन अभी आपके पास टाइम पड़ा है, आप मेरे चैनल की इंफॉर्मेशन देख सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो इंफॉर्मेशन मिलेगी वो जेन्युइन इंफॉर्मेशन मिलेगी, न कि व्यूज के लिए इंफॉर्मेशन मिलेगी। जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो बिल्कुल ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन होगी। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।